है गएस स्लाम अलेकुम आजकी वीडिua में हम फ्लावर्वर बनाना देखेंगे तो मैंने ने कॉड्ज ले लिए धियंघें जो है तीन मीटर के कॉड्स एक कोड्व ले लेंगे उसका सेंटर कॉड्च कहलेंगे सेंटर में हम दोनों कॉड़् को अटाच करेंगे कि कि अब एके कोड्स को लेके हम सिंगल टाइम पाइपिंग कर लेंगे फिर से अब बीच का दो कॉड्ड लेंगे हम उसमें हम एक बीड एड करेंगे अब बीच के चार कॉड्स को एक साथ करके साइट के धागों से हम इसको नॉट बांग लेंगे यह एक रांड फ्लावर के तरह दिखेगा सो इसी तरह से हमें आज से दस फ्लावर बनाने पड़ेंगे यह मैंने फॉर इंच का रिंग ले लिया है अब इसी में हम यह सारे फ्लावर को अटेच करेंगे अंदर के तरह रखते हुए बाहर से पाइपिंग करेंगे साइट के जो दो कॉड्स होंगे उन्हें हम डबल पाइपिंग करना और बीच के जो दो कॉड्स होंगे उन्हें सिंगल पाइपिंग करना आप देख सकते वीडियो में पाइपिंग करना आप देखर दो को वीडियो में तो मैंने सारे फ्लावर्स को अटाइच कर लिया है एक हम एट लिस्ट मेरे इसमें एट फ्लावर्स आए हैं अब हम यहां पर सारे सिंपल नॉट्स लागेंगे चार-चार द्रागों को लेट कर कर दो कर दोे खोज कार थुछा है कर दो fan आग अरा दादा इसी तरह से हम एट लिस्ट एट टू टैन लाइन्स बना लेंगे सिंपल नॉट्स के तो यह तैयार है सिंपल नॉट्स बना के अब हम इसमें फोर इंच करिंग अटेश करेंगे जैसा हमने ऊपर वाले में कीया था वैसर हमें इसमें भी करना है एक का डबल पैपिंग करना फिर दो सिंगल पाइपिंग होगी फिर से एक डबल पाइपिंग होगी इसी तरीके में सारा वैपिंग कर लीना है तो यह पाइपिंग भी हो चुका है अब हम इसमें सिम्पल नॉट्स लगाएंगे सिर्फ एक लाइन ही हम लगाएं सिम्पल नॉट्स वाले बनाएंगे अब हम बीच के दो धागे लेकर अपने मन पसंद के वीट्स लगाएंगे आपको जैसा भी कॉंबिनेशन चाहिए आप वैसा कॉंबिनेशन कर सकते हैं मैंने ब्लैक और पिंक कलर के वीट्स लिए है यह एक लाइन कंप्लिट हो चुका है अब हम इसी तरीके से शिक्स टू एट लाइन्स बना लेंगे पूरा सो मैंने यहां सिक्स लाइन्स बनाए हैं और यह मैकरेम का बॉल मैकरेम के पुराने धागों का यूज़ करके बनाया हुआ है आप भी बना सकते अब इसको हम इंसर्ट कर देंगे इसके अंदर अच्छे से टाइप ली इसे अच्छे से डालने के बाद में अब हम फिर से एक बीड का लाइन कंप्लिट करेंगे हुआ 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 है कंप्लिट होने के बाद हम सिंपल नॉट्स लगाएंगे उसे सेक्यूर करने के लिए अब जितने चाहे उतने लाइन्स बना सकते मैंने यह सिफ दो या तीन लाइन्स बनाए हैं हुआ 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 है करें यह उल्ड करेंड़ और तो रहाएंगे हुआ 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 है तो ये सारे नोट्स बन चुकी अब इसमें हम 4 इंच करेंगे उसी तरीके से आया पाइपिंग करेंगे जैसा उपर का किया हमने पू हैpelे नहीं जाएपिंग्राट करेंगे बनेया पाइब श還्याप शå किया है? झाल धून वहाँ करेंगे अया हमने करेंगे लेके शायर शी करेंगे नोट करेंगे येपर करेंगे से तरीके उाव बन्रेया हमने पारते बन्रेंगे तरीके से भीजी दायर Testament रिप के पाइपिंग हो चुकिए अब इसमें से एक काड़ लेंगे और उसे भी पाइपिंग करना शूरू करदेंगे ताकि हमारा नीचे घाई सब फ्या प्यक हो सकते हैं हम एक-एक कॉड़ सकते हैं कभी double piping, कभी single piping ऐसे करते हुए हमें जलेबी की तरह गोल गोल बना लेना है So guys, last का part ऐसे दिखता है जलेबी की तरह गोल गोल extra quarts को मैंने cut करके lighter करके अंदर डाल दिया और फूर आप final product मेरा ऐसे दिखता है flower pot So अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप प्लीज मेरे चैनल को subscribe करे like भी करे, share भी करे और comment भी करे Thank you